नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit पे। तो दोस्तों, कल मार्केट कहां से देखेगा, शॉर्ट कवरिंग देगा, कितने मिनट में देगा, आपको पता चलेगा हमारे TELEGRAM CHANNEL में। मिस मत करिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और एक एक करके सारे फैक्ट्स एंड फिगर बताएंगे। लेकिन आज दो तीन इंडिकेटर ऐसे हैं जो हैवी हैं, जो ये एक इंडिकेशन दे रहे हैं कि कल हमें एक शॉर्ट कवरिंग मिल सकती है। वही हमारा पहला ट्रेड होगा, वही हमारा आखिरी ट्रेड होगा। लाइक हमें एक शॉर्ट कवरिंग मिलेगी और उसके बाद ट्रेड को क्लोज कर देना है। बेस्ट सिनेरियो रहता है जब आप देखिएगा एज अ बिगिनर हैं तो आपको अपना रिस्क मैनेजमेंट करना है और रिस्क मैनेजमेंट जो भी कर ले जाता है within three six month one year something, ये सीखने में टाइम लगता है। तो आप समझ लीजिए बहुत आगे बढ़ जाते हैं एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनने के लिए। तो आप देखेंगे कि कल हल्के हुए थे तो हम क्या हुए थे, एक बहुत बढ़िया रैली को सामने लेके गए थे। क्या लेके गए थे? एक बहुत अच्छी रैली को लेके गए थे। इंडिकेशन मैंने आपको पहले दे दिया था, संडे को दे दिया था, मैंने आपको बता भी दिया था। कल मैंने आपको रेड अलर्ट बताया था, मैंने कॉशियस एलिमेंट बताए थे, मैंने कहा था पैनिक क्रिएट होगा और आपको वो चीज़ देखने को मिली। ठीक है, हाँ, कभी कभार क्या होता है, कम ज़्यादा चीज़ें हो जाती हैं, वो अकॉर्डिंग टू द न्यूज़ और रिएक्शन होता है। लेकिन एफ आई आईज अभी किसी भी मूड में नहीं है जब तक वो इन्फ्लेशन का डेटा नहीं देख लेंगे कि वो किसी भी तरीके की बाइंग करें। अगर आप देखेंगे तो कल यहाँ पे आपको देखने को मिला था अच्छा फ्यूचर्स में बाइंग, लेकिन आज उससे भी ज़्यादा सेलिंग कर दी है। तो एफ आई आईज को लेकर किसी भी तरीके से देखिएगा कोई भी सिनेरियो ना बनाइए। बट कल के लिए सबसे पॉजिटिव सेंटीमेंट क्या है कि डॉलर इंडेक्स में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा देखेगा डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है, स्ट्रगल देखने को मिल रहा है। एक जंप देखने को मिला था, बाउंस बैक आया था, बट स्टिल अगर आप देखेंगे उस बाउंस बैक, उस मोमेंटम को देखिएगा डॉलर इंडेक्स मेंटेन नहीं कर पा रहा, सस्टेन नहीं कर पा रहा। तो आप देख रहे हैं ये प्लस पॉइंट है और प्लस पॉइंट सबसे बड़ा मैं आप बताने जा रहा हूं आपको, बहुत ही बड़ा पैनिक फॉल देखिएगा, एप्रिसिएशन आया है हमारी इंडियन करेंसी में। तो आप ये समझ लीजिए कि यहाँ पे कहीं ना कहीं देखिएगा अच्छी फॉरेक्स रिजर्व आने के उम्मीद है, चांसेस हैं इस पर्टिकुलर फ्राइडे को, और ये सबसे बड़ी पॉजिटिव अपडेट होगी क्योंकि अगले हफ्ते से मार्केट का ट्रेंड चेंज हो जाएगा, पॉजिटिव सिनेरियो में आ जाएगा, क्योंकि हमारे पास H D F C bank के रिजल्ट होंगे और हम धीरे धीरे देखिएगा ट्रेजेक्टरी में जा रहे हैं बजट की। तो ये सबसे बड़ी पॉजिटिव अपडेट है जो हमारी करेंसी एप्रिशिएट हो रही है, हमारी करेंसी में क्लियरिटी आ रही है। ये कल के लिए सबसे बड़ी पॉजिटिव अपडेट है। लाइक कर दीजिए वीडियो को, आगे बढ़िएगा तो आप देखेंगे तो ना केवल हमारी करेंसी डॉलर के कंपैरिजन में अप्रिशिएट हो रही है, बल्कि देखिएगा यूरो अगर आप देखेंगे, जीबीपी अगर आप देखेंगे, जेपीवाई देखेंगे, सबके कंपैरिजन में एक अच्छा देखिएगा एप्रिसिएशन देखने को मिल रहा है, which is really nice for the export import, for the fiscal deficit, for the forex reserve. और आपको पता है जितना फॉरेक्स रिजर्व बढ़ेंगे उतना एफआईआईज को कॉन्फिडेंस आएगा इंडियन इक्विटी मार्केट में। दूसरा सबसे बड़ी बात क्या है कि कल आपको रिलायंस में रिबाउंड देखने को मिल सकता है, क्योंकि क्रूड ऑयल ने अपनी जो डाउन ट्रेंड थी उसको सस्टेन करा है और ब्रेंट ऑयल ने भी देखिएगा मोमेंटम अभी बरकरार रखा है। तो जब तक क्रूड ऑयल अप रहेगा, जब तक क्रूड ऑयल और देखिएगा ब्रेंट ऑयल में देखिएगा पैनिक देखने को नहीं मिलेगा, पैनिक फॉल नहीं आएगा, तो ये रिलायंस इंडस्ट्री के लिए अच्छी बात है। रिलायंस इंडस्ट्री किसको स्ट्रेंथ देता है? आपको देता है Nifty 50 को। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्री कल अच्छा रहेगा तो इसका मतलब मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग बन सकती है, जो कि क्लियरिटी दे रहा है हमारा कमोडिटी बाजार। फिर अगर आप देखेंगे तो आज सबसे अच्छी बात है कि हम पैनिक फॉल में क्यों आए थे, क्योंकि डाउ फ्यूचर्स में डाउन ट्रेंड था, नैस्डैक फ्यूचर में डाउन ट्रेंड था और पूरे दिन आपको वो डाउन ट्रेंड कंटिन्यू देखने को मिला। बट अगर आप देखेंगे अभी जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं तो यहाँ पे रिबाउंड आया है। अभी तो 100 पॉइंट्स का रिबाउंड था, थोड़ा सा देखिएगा प्रॉफिट बुकिंग आई है, बट मुझे लगता है कि कल पॉजिटिव ट्रेजेक्ट्री में डाउ फ्यूचर्स आते हुए देखने को मिलेंगे और पहला ट्रेड शॉर्ट कवरिंग के साथ बन जाएगा और वही आपका बेस्ट सिनेरियो होगा, क्योंकि टीसीएस के रिजल्ट काफी कंपैरेटिवली बेटर आए हैं। तो एज सच नैस्डैक में भी उतना ज्यादा पैनिक नहीं है जितना पैनिक इतने दिनों से आपको देखने को मिल रहा था। तो ये बहुत ही अच्छा सेंटीमेंट है। आगे अगर आप बात करेंगे तो स्मॉल कैप में भी अच्छी बाइंग है, एस एन पी में भी देखिएगा ठीक ठाक माहौल देखने को मिल रहा है। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो बॉन्ड मार्केट है अभी भी वो अप ट्रेंड में है, बट स्टिल मार्केट रिबाउंड करने की कोशिश कर रहा है। तो जैसे ही देखिएगा बॉन्ड मार्केट में लिटिल बिट भी डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है, चाहे वो रात को देखने को मिले चाहे वो कल मॉर्निंग में देखने को मिले, पूरे बॉन्ड मार्केट में लिटिल बिट भी अगर डाउन ट्रेंड देखने को मिलता है तो जैसे आप पैनिक फॉल देख रहे हो वैसे ही आप पैनिक तेजी देखोगे। आप जैसे ही देखिएगा हमें ग्रीन सिग्नल मिलता है बॉन्ड मार्केट की तरफ से, तो इस पे फोकस करते रहिएगा। और आगे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सबसे अच्छी बात क्या है कि यहाँ पे आप बिटकॉइंस में अगर आप देखेंगे, क्रिप्टो करेंसीज में एज सच कोई भी पैनिक फॉल नहीं है जिस तरीके का panic fall Indian equity market में देखने को मिला है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। आगे अगर आप बात करेंगे तो इसके साथ कल बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। कल देखिएगा 18,000 पहला रेजिस्टेंस होगा। 18,000 देखिएगा, 18,000 के नीचे क्लोजिंग होना शुरू हो जाए 2 4 5 बार तो समझ लीजिए पैनिक आने वाला है। लेकिन अभी क्या हो रहा है, 18,000 के नीचे मार्केट आता है, नेक्स्ट डे देखिएगा उसको क्रॉस करके ऊपर क्लोज होता है। तो अट्ठारह हज़ार, अट्ठारह हज़ार पचहत्तर कल का देखिएगा रेजिस्टेंस रहेगा।
नीचे की तरफ जो सपोर्ट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है सत्रह सात सौ पचास, जो कि बहुत दिनों से नहीं टूटा है। तो ये जिस दिन इसके नीचे क्लोजिंग देखने को मिल जाए तो आप तुरंत देखिएगा एग्जिट कर दीजिएगा पोजीशंस को, क्योंकि यहाँ पे फिर पैनिक फॉल आ सकता है। Nifty बैंक की बात करेंगे तो देखिएगा बयालीस हज़ार का लेवल भी टूट चुका है, तो नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो इकतालीस सात सौ पचास कल का सपोर्ट होगा आपके लिए। ऊपर की तरफ देखिएगा बयालीस दो सौ पे देखिएगा थोड़ा सा पैनिक आ रहा है, दूसरा आ रहा है बयालीस पाँच सौ पचास पे, फिर आ रहा है बयालीस देखिएगा छः सौ चालीस पे। तो ये कल के पर्टिकुलर लेवल्स रहेंगे, एक शॉर्ट कवरिंग मिलेगी, शॉर्ट कवरिंग मिलेगी उस पर फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.